Hi, welcome to vrlearners। मैं रचना। हम आपके लिए ऑनलाइन ट्यूशन शुरू करें जिसमें क्लास 10 मैथ्स के सारे चैप्टर्स रेगुलर अपलोड करेंगे। रेगुलर अपडेट्स के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल बटन दबाएं। मोरओवर हर वीडियो के एंड में आपके लिए कुछ क्वेश्चंस होंगे जिनका कमेंट में रिप्लाई जरूर करें। उनके आंसर्स आपको नेक्स्ट वीडियो के स्टार्टिंग में मिल जाएंगे। तो आइए देखते हैं लास्ट वीडियो में पूछे गए क्वेश्चंस के आंसर्स।
एक्सरसाइज 1.1 का फर्स्ट क्वेश्चन का सेकंड पार्ट। यहाँ हमें by using Euclid's division algorithm हमें HCF निकालना है इन दो गिवन नंबर्स का। तो जरा एक बार देख लेते हैं कि Euclid's division algorithm क्या कहता है। For given two positive integers a और b, यहाँ a हमेशा b से बड़ा होता है। लॉन्ग डिवीजन प्रोसेस से यदि हम इसको समझना चाहें तो a का मतलब हो गया हमारा डिविडेंड और b का मतलब हो गया डिविजर। That means dividend हमेशा डिविजर से बड़ा होगा इन Algorithm. गिवन नंबर्स हैं उसमें से छांटना है कि बड़ा नंबर कौन सा है। उसके बाद ये जो दो गिवन नंबर्स हैं इस पे मुझे Euclid's division lemma अप्लाई करके Q और R निकालना है। चलिए सॉल्व करते हुए इसको समझते हैं। तो सबसे पहले वो मुझे इसमें डिसाइड करना है कि A कौन सा है और B कौन सा। Since 38,220 is greater, so मैं इसको A consider कर रही हूँ और 196 को B. So now by using Euclid's division lemma, it states that A is equals to B into Q plus R. मैं इसको लिखती हूँ। So this is 38220 is equals to 196. अब इसमें मुझे Q और R निकालना है। तो चलिए इसका Q और R निकालते हैं। Let's do some rough work. So this is 38220 and this is 196. तो चलिए डिवाइड करके देखते हैं। सो वन टाइम करती हूँ इसको, तो this is 196. मैं इसे सब्ट्रैक्ट करती हूँ, सो I get 6 8 1 और ये मेरा 2 आ जाता है। Let's try 9 times से करती हूँ तो then 1764 है। अब इसको सब्ट्रैक्ट करती हूँ, then I get 980. 196 into 5 is equals to 980 और ये मेरा रिमाइंडर हो गया 0। इसको कंप्लीट करती हूँ तो ये यहाँ क्वोशेंट में लिखूंगी तो क्वोशेंट है 195 और मेरा रिमाइंडर है 0। Euclid's division algorithm में इसका जो रिक्वायरमेंट है वो ये है कि मेरा r जब 0 हो जाता है ऐसे केस में जो डिविजर होगा वो मेरा HCF होगा a और b का। तो चलिए सिंस r 0 हो गया है तो इसका जो HCF है वो ये डिविजर होगा। तो इसको मैं लिखूंगी HCF of 38,220 and 196 is equals to 196. Answer.
यहाँ मैं आपसे एक पॉइंट डिस्कस करना चाहती हूँ। इस डिवीज़न को देखिए गौर से, ये जो डिवीज़न है इस पार्ट को आप देखिए, ये नॉर्मली हम बचपन से करते आ रहे हैं वैसा ही है। इसमें सपोज मैं आपको एक नंबर दी हूँ और दूसरे नंबर से आपको कहा है कि इसको डिवाइड कीजिए, तो आप इसका आंसर किसको लिखेंगे? जो नॉर्मली हम इसको आंसर इसको लिख देते हैं, answer 195 is the answer. पर यहाँ गौर कीजिएगा, मैं क्वेश्चन की बात नहीं कर रही हूँ, मैं यहाँ बात कर रही हूँ HCF की। तो यहाँ HCF कौन सा है? यहाँ HCF है ये, और ये इसका आंसर है। ये इसका आंसर नहीं है क्योंकि मैं आपको डिवाइड करने के लिए नहीं कही हूँ, मैंने आपको कहा है HCF find करने के लिए। बच्चे नॉर्मली इसको कंफ्यूज कर जाते हैं एग्जाम में, सो प्लीज़ इसको ध्यान रखिएगा। तो चलिए अब इसका नेक्स्ट क्वेश्चन सॉल्व करते हैं। अब ये फर्स्ट क्वेश्चन का थर्ड पार्ट है, इसमें मुझे HCF निकालना है ये दो गिवन नंबर्स के लिए। तो सबसे पहला काम मेरा है कि मुझे ये देखना है कि इसमें ए कौन सा है। सिंस रिक्वायरमेंट है कि ए हमेशा बी से बड़ा होता है, सिंस 867 is greater, तो मैं इसको ए कंसिडर करती हूँ। अब इस पे मैं Euclid's division lemma अप्लाई करूँगी। सो 867 और ये हो गया मेरा 225। पहला स्टेप है कि मुझे Q और R निकालना है। तो चलिए थोड़ा रफ वर्क करते हैं। 867 divided by 255, 255 into 3 is equals to 765। Subtract करती हूँ। अब इसको पूरा करती हूँ। इसमें मेरा क्वोशेंट है 3 और रिमाइंडर है 102। हमारी रिक्वायरमेंट है कि मुझे R 0 चाहिए। सिंस यहाँ R 0 नहीं है, सो मैं ये स्टेप रिपीट करूँगी। तो इस टाइम A होगा वो हो जाएगा 255 और जो B है वो हो जाएगा 102, और इस पे मुझे Euclid's division lemma अप्लाई करना है। तो चलिए इसको डिवाइड करते हैं। यहाँ ये मेरा डिविडेंड हो गया, तो 102 इंटू 2 is 204 और मेरा रिमाइंडर हो गया 51। स्टेप को कंप्लीट करते हैं। तो यहाँ मेरा क्वोशेंट है 2 और रिमाइंडर है 51। इस स्टेप में भी देखिए मेरा रिमाइंडर 0 नहीं है, तो मुझे ये स्टेप वापस Euclid's division lemma वाला वापस रिपीट करना पड़ेगा। इस टाइम ये मेरा ए हो जाएगा और ये मेरा बी हो जाएगा। अब इस केस में अब मैं लिखूंगी ये मेरा ए है और ये मेरा बी है। I shall apply Euclid's division lemma on this. So यहाँ मेरा डिविडेंड है 102, 51 into 2 is equals to 102, मेरा रिमाइंडर हो गया 0। तो देखिए इसको मैं कंप्लीट करूँगी तो यहाँ क्वोशेंट मेरा है 2 और रिमाइंडर है 0। मेरी रिक्वायरमेंट पूरी हो गई। मेरी रिक्वायरमेंट है कि मुझे ये तब तक कंटिन्यू करना पड़ेगा स्टेप्स जब तक मेरा r 0 नहीं हो जाता। The moment मेरा r 0 हो गया, ये जो लास्ट डिविजर है ये मेरा HCF हो जाएगा the required to given numbers का। तो मेरा HCF हो गया। HCF of 867 and 255 is equals to 51। ये 51 क्या है? The last divisor, ये लास्ट डिविजर है मेरा, तो ये मेरा 51 आंसर हो गया। आइए अब यूक्लिड्स division Lemma के बारे में और समझते हैं। पहले हम देखते हैं हमने क्या पढ़ा था। हमने पढ़ा था कि for given positive integers a and b there exist unique whole numbers q and r, और जो रिलेशन है वो है हमारा a is equals to b into q plus r। और यहाँ हमें r के लिए कंडीशन भी दी गई है कि r या तो 0 से बड़ी होगी या 0 के बराबर होगी, पर ये b से हमेशा छोटी होती है। और ये जो स्टेटमेंट है a is equals to b into q plus r, ये हमारा लॉन्ग डिवीजन जो प्रोसेस है उसका रीस्टेटमेंट है। तो यहाँ हमारा हो गया dividend is equals to divisor is into quotient plus remainder. और हमने पिछले क्लास में ये जो यूनिकनेस ऑफ होल नंबर्स है q और r, इसके बारे में भी बात की थी और ये एग्जाम्पल हमने आपको देकर समझाया था कि q और r दो पॉजिटिव इंटीजर्स यदि हमें दिए गए हैं तो इसके यूनिक क्यों होते हैं, हमेशा वही क्यों आते हैं, Q और R different क्यों नहीं आते, ये बाय एग्जाम्पल मैंने समझाया। अब हम समझते हैं इस पॉइंट को कि R is equal to 0 और greater than 0 but it has to be less than b। इसका जो मीनिंग है ये क्या होता है, ये मैं आपको एक एग्जाम्पल से समझाने की कोशिश करती हूँ कि सपोज मेरा जो b है that is divisor in case मेरा 3 है, एग्जाम्पल ले रही हूँ। तो ऐसे केस में मेरे r के पॉसिबल वैल्यूज क्या हो जाएंगे, r का जो रिलेशन है वो क्या होगा, r का रिलेशन होगा r will be equal to 0 और greater than 0 but it has to be less than b, और यहाँ मैंने b पकड़ा है 3। तो r के जो पॉसिबल वैल्यूज हो जाएंगे जब b मेरा 3 है, ऐसे केस में r के पॉसिबल वैल्यूज होंगे 0 1, since it's equal to 0 और ग्रेटर देन 0, तो इक्वल टू 0 का 0 ले लिया, 1 ले लिया। Since it has to be less than 3, that is less than b, less than 3, इसका मतलब r की जो मैक्सिमम वैल्यू हो सकती है वो है 2। तो इसको यदि मैं समझना चाहूँ तो इसका मतलब हो जाता है कि मेरा डिविडेंड यदि कुछ भी हो, मेरा डिविजर यदि 3 है, ऐसे केस में मुझे ये 3 ही रिमाइंडर्स मिल सकते हैं, इसके अलावा और कुछ नहीं मिलेगा, ये 3 ही रिमाइंडर्स आएंगे। तो चलिए इसको जरा समझते हैं। मैं कंसेक्यूटिव डिविडेंड्स लेती हूँ, माने एक के बाद एक, एक के बाद एक, इस तरह को कंसेक्यूटिव नंबर्स जो कहते हैं। मैं लेती हूँ 6, 7, 8 और 9। ये मेरे डिफरेंट डिविडेंड्स हैं और इसमें पर मैं डिविजर एक ही रखूँगी। मैं 3 से ही इन सबको डिवाइड करके देखती हूँ मेरे रिमाइंडर्स क्या आते हैं। सो 6 को यदि मैं 3 से डिवाइड करूँगी, 3 into 2 is 6, सो मेरा रिमाइंडर इस केस में आ जाएगा 0। Next is 7, 7 divided by 3, 3 into 2 is 6, remainder is 1। 8 divided by 3, 3 into 2 6, remainder is 2। Divisor में एक ही ले रही हूँ और पर मेरे डिविडेंड्स डिफरेंट है, सेम डिविजर से मैं कर रही हूँ। Next 9 divided by 3, 3 into 3 is 9, remainder is 0। मेरे डिविजर सेम है। अब मैं इसको देखती हूँ कि मेरे रिमाइंडर्स क्या आए हैं। पहले केस में मेरा रिमाइंडर आया है 0, सो this is 0। Second में 1 आया है, थर्ड में मेरा 2 आया है, उसके बाद मेरा वापस 0 आ गया। इसका मतलब है कि डिविजर यदि सेम है, देखिए मेरा डिविजर एक ही है, मैं डिविडेंड्स बदल रही हूँ। इसका मतलब यदि मैं इसी डिविजर से डिवाइड करती चली जाऊँ, ये कंसेक्यूटिव नंबर्स है, इसका मतलब 6 7 8 9 10 ये कंटिन्यू होता चला जाएगा। रिमाइंडर क्या आएंगे देखिए 0 1 2 0 1 2, ये एक साइकिल है और ये कंटिन्यू करती चली जाएगी। इसका मतलब डिविजर यदि 3 है तो मेरे रिमाइंडर के 3 ही वैल्यूज हो सकते हैं, वो है 0 1 एंड 2। तो ये जो लाइन है कि r is equals to 0 और greater than 0 but it has to be less than b, इसका यही मीनिंग है। इस एग्जाम्पल से मैंने समझाने की कोशिश की है। चलिए अब देखते हैं क्वेश्चन, can r be 0, और दूसरा क्वेश्चन है can q be 0। जरा Lemma देखते हैं और इसको समझने की कोशिश करते हैं। Lemma हमारा कहता है q और r है ये होल नंबर्स है। सिंस 0 होल नंबर है तो q और r भी होल नंबर्स हो सकते हैं। तो जरा इसको समझते हैं ये कैसे होता है। देखिए इसमें कहा गया है can r be 0। यहाँ मैंने देखा है कि मेरा रिमाइंडर 0 है, इसका मतलब r 0 हो सकता है। इस पहले केस में मेरा रिमाइंडर 0 आया है। When 6 is divided by 3 remainder मेरा 0 है, तो यस।
रिमाइंडर 0 हो सकता है। जब हम Lemma में पढ़ते हैं तो रिमाइंडर 0 है। क्या Q 0 हो सकता है? That is, यदि हम लॉन्ग डिवीजन प्रोसेस से समझने की कोशिश करें, क्या क्वोशेंट 0 हो सकता है यूक्लिड्स division Lemma में? चलिए इसको जरा देखते हैं, एग्जाम्पल से समझते हैं, समझना आसान होगा। फॉर एग्जाम्पल टू नंबर्स मैं ले रही हूँ, 3 एंड 5। इसको A ले रही हूँ, ये मेरा A है और ये मेरा B है। तो यूक्लिड्स division Lemma के हिसाब से A is equals to B into Q plus R। तो मेरा ये A है और ये मेरा B है। अब देखते हैं मेरा Q और R क्या आते हैं। ये मेरा डिविडेंड हो गया और ये मेरा डिविजर हो गया। देखिए 5 is greater than 3, 5 is greater than the dividend. अब यहाँ मेरे को क्या होगा, 5 इंटू 1 तो मैं ले नहीं सकती हूँ, 5 इंटू 1 5 हो जाता है, तो 5 is greater than 3, तो ये नहीं होगा, तो 5 इंटू 0 मैं ट्राई करती हूँ। 5 इंटू 0 is equals to 0, तो मेरा रिमाइंडर आ जाता है 3। तो ऐसे केस में मेरा Q क्या हो गया, Q मेरा 0 हो गया और R हो गया 3। तो यहाँ मेरा क्वेश्चन क्या है, मेरा क्वेश्चन है can Q be 0। तो देखिए मेरे यहाँ Q 0 है, तो I can say yes, Q can be 0। अब यहाँ एक इंपॉर्टेंट चीज़ है, वो जरा नोट कीजिएगा। Q जब 0 होता है, ये A है, ये B है, ये Q है और ये R है। तो यहाँ जो A है वो लेस देन B है, right, that is dividend is less than the divisor, और तब मेरा Q जो है वो है 0। और मेरा R क्या है जरा गौर कीजिएगा, R is equals to 3 and what is 3? देखिए 3 is A, तो मैं यहाँ लिख सकती हूँ R is equals to A। ये एक बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट है, ये गौर कीजिएगा कि Q जब 0 होता है ऐसे केस में जो A है वो हमेशा B से छोटा होगा और R जो होगा वो A के बराबर होगा। ये आप ध्यान रखिएगा। हम जब Algorithm की बात करते हैं, Algorithm में एक चीज हमेशा बार बार मैं आपको कहती हूँ, यूक्लिड्स division algorithm में, यूक्लिड्स division algorithm में A जो है ये हमेशा B से बड़ा होता है, राइट। ये एक Algorithm की पॉइंट इंपॉर्टेंट है, ध्यान रखिएगा। Algorithm में A हमेशा B से बड़ा होता है, that means dividend is always greater than the divisor. But इस केस में हम जब q is equals to 0 बोल रहे हैं, ये केस सिर्फ Lemma में आता है, ये Algorithm में नहीं आता। क्योंकि देखिए हम जब Lemma पढ़ते हैं, Lemma में हमारा क्या दिया गया है, कि for given positive integers a and b, यहाँ ये नहीं कहा गया है कि which one is greater, यहाँ a भी बड़ा हो सकता है या a b से छोटा भी हो सकता है। But in case of algorithm ये ध्यान रखिएगा कि Algorithm में a हमेशा b से बड़ा होगा।
आइए अब देखते हैं आज के सवाल। आप जल्दी से कमेंट में इनके रिप्लाई करें। मोरओवर हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल बटन दबाएं सो that आपको हमारे वीडियोस के अपडेट्स मिलते रहें। सो आज के लिए यहीं तक। See you in the next class. Thank you.